नमस्कार दोस्तों, Digital India Tech में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं general Science के mock test नंबर वन के बारे में, जिसमें फिजिक्स, chemistry और life science के टॉपिक को कवर किया गया है और इसमें 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं। तो दोस्तों, पूरे साइट को लगाइए और देखिए आपके इसमें कितने नंबर बन रहे हैं। साथ ही दोस्तों, अभी तक जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है, मंकी पॉक्स रोग निम्न में से किसके कारण होता है? जीवाणु, वायरस, कुकुरमुत्ता, प्रोटोजोआ। तो मंकी पॉक्स है वो वायरस के थ्रू होता है। मंकी पॉक्स दो हज़ार बाईस में इंडिया में इसका पहला केस देखा गया था और उन्नीस सौ अट्ठावन में ये मंकीज़ में हुआ था, जिसकी वजह से इसका नाम मंकी पॉक्स रखा गया और ये वायरस के थ्रू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यू वन क्यू टू आवेश वाले दो कणों को एक दूसरे पर बल एफ लागू करने के लिए निश्चित दूरी पर रखा गया है। यदि दूरी वन बाई फिफ्थ तक कम की जाती है तो उनके बीच का बल आपको बताना है। तो दोस्तों, फॉर्मूला होता है एफ बराबर Q one Q two upon D square. तो आपको यहाँ पे जो आपका रिलेशन है वो एफ और डी का है। तो जो एफ है वो डायरेक्टली व्युत्क्रमानुपाती है डी के, इसलिए आपका वन बाई फाइव तक कम हो रही है दूरी तो फाइव ऊपर जाएगा स्क्वायर होके, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ट्वेंटी फाइव एफ। ठीक है, एफ व्युत्क्रमानुपाती है डी के, उससे आप लगा सकते हैं F one F two upon में D two upon D one का होल स्क्वायर। नेक्स्ट है, किसी पदार्थ की अवस्था को निम्न में से किसे परिवर्तित करके दूसरी अवस्था में बदला जा सकता है? तो दोस्तों, अगर कोई भी पदार्थ उसकी अवस्था को परिवर्तित करना है, उसका जो सही आंसर होगा इनमें से वो होगा तापमान। तापमान को चेंज करके, यानी कि ठोस है, ठोस को अगर तापमान में चेंज कर दिया जाए तो वो द्रव में हो जाएगा। द्रव को अगर लिक्विड को गैस में बदलना है, उसको तापमान में चेंज करके हम उसको अवस्था में परिवर्तन कर सकते हैं। तो इसलिए इसका सही आंसर होगा तापमान। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा आहार घटक है प्रति ग्राम मनुष्य को उच्चतम ऊर्जा प्रदान करता है? रुचांश, प्रोटीन, फैट, वसा, कार्बोहाइड्रेट। तो दोस्तों इसका सही आंसर है फैट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कोशिका अंगक को कोशिका का स्वामी कहा जाता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है, आपको अगर कंफ्यूजन होगा माइटोकॉन्ड्रिया और केंद्रक में, तो दोस्तों इसका सही आंसर है केंद्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षारीय धातु को आधुनिक आवर्त सारणी में किस समूह में रखा गया है? दोस्तों क्षारीय धातु को समूह ज्ञात करना है तो समूह से पहले आपको पता होना चाहिए क्या कौन सी धातु होती हैं। तो आपके लिथियम, सोडियम ये आपकी क्षारीय धातु हैं। और जब भी आप आवर्त सारणी की टेबल देखेंगे तो सबसे पहला जो ग्रुप है वो इन्हीं धातुओं का है। लीना का R V S C S friend, ये है उसका शॉर्ट फॉर्म। तो जो आपकी लिथियम सोडियम है ये क्षारीय धातु होती है, उनका जो पहला ग्रुप है, पहले ग्रुप में ये सारी आती हैं। तो इसका दोस्तों इस क्षारीय धातु आधुनिक आवर्त सारणी में किस समूह में रखा गया है, तो उसका सही आंसर होगा फर्स्ट वन, पहला समूह में।
मधुमक्खी की डंक मारने पर राहत पहुंचाने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? नमक का, बेकिंग सोडा का, एसिटिक एसिड का या वॉशिंग सोडा का। तो दोस्तों जो मधुमक्खी का अगर डंक होता है वो एसिडिक होता है, ठीक है। अगर उसको राहत पहुंचाने के लिए अगर एसिडिक है तो अगर हम उसमें क्षार से अगर उसका रिएक्शन कराएं तो वो वर्क करेगा। तो इनमें से जो बेकिंग सोडा है वो आपका क्षारीय होता है प्रकृति में, प्रवृत्ति में उसकी उसकी प्रवृत्ति जो होती है वो क्षारीय होती है। तो इसलिए जो अम्ल है वो क्षार के साथ मिलकर न्यूट्रलाइज हो जाता है, इसलिए बेकिंग सोडा का हम यूज़ कर सकते हैं, इसलिए इसका सेकंड आंसर सही होगा। नेक्स्ट है, वॉशिंग सोडा में क्रिस्टलीकरण जल का प्रतिशत है। तो दोस्तों ये तो आप या तो फाइंड कर सकते हैं फॉर्मूले से, नहीं तो इसका जो आप आ, सही आंसर होगा वो होगा 62.9। कैसे होगा? वॉशिंग सोडा, वॉशिंग सोडा होता है आपका N A two C O three into ten H two O, ठीक है। इनमें आपको सबकी वैल्यू को रखना है, उसमें जल का प्रतिशत निकालना है, जल यानी कि टेन एच टू ओ, तो ten H two divided by total जो N A two C O three into ten H two into hundred, तो इससे आप जो टोटल कैलकुलेशन करेंगे वो आपका फोर्थ आंसर सही निकलेगा। तो सिक्सटी टू पॉइंट नाइन आंसर इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बल है वो आपका विद्युत चुंबकीय प्रकृति का नहीं है? तो दोस्तों इसका घर्षण बल, तार में तन्यता, स्प्रिंग में विद्युत बल या पिंड का भार। तो दोस्तों इसका पिंड का जो भार होगा फोर्थ वन, ये आपका विद्युत चुंबकीय प्रकृति का नहीं होता है, ये आपके गुरुत्वाकर्षण पर डिपेंड करता है, गुरुत्वीय त्वरण पर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो फोर्थ वन होगा, पिंड के पार पर चुंबकीय विद्युत चुंबकीय प्रवृत्ति आपकी डिपेंडेंट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, NaCl एक लवण बनाता है तो जो होता है कैसा होता है? प्रबल अम्ल, दुर्बल क्षार, दुर्बल अम्ल, दुर्बल क्षार, प्रबल अम्ल, प्रबल क्षार या दुर्बल अम्ल, प्रबल क्षार। तो दोस्तों इसका सही आंसर है प्रबल अम्ल एंड प्रबल क्षार। जो NaCl एक जो बनता है वो बनता है आपका HCl and NaOH की क्रिया से, और ये दोनों ही प्रबल होते हैं, और इससे जो एक लवण बनता है वो होता है NaCl, जो कि आपका होता है प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार। थर्ड आंसर इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी राशि नियत रहती है और एक से दूसरे स्थान पर परिवर्तित नहीं होती है? तो नियत राशि हमेशा आपकी द्रव्यमान जो है वो आपकी एक नियत राशि होती है, तो फर्स्ट आंसर इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट का आपको इसका फॉर्मूला बताना है दोस्तों। तो सोडियम कार्बोनेट का N A three C O two, N A two C O, N A C O three या N A two C O three. दोस्तों इसका सही फॉर्मूला है N A two C O three, fourth one answer इसका सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव के लिए आपका जो ऑडिबल ध्वनि तरंगों की फ्रिक्वेंसी कितनी होती है? तो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक जो आपकी होती है वो आपकी हमारी ऑडिबल होती है। 20 से कम अपश्रव्य होती है और 20,000 से ऊपर पराश्रव्य होती है। तो आपका थर्ड आंसर सही है। नेक्स्ट है, मनुष्यों में श्वसन वर्णक है। तो दोस्तों मनुष्यों में जो श्वसन वर्णक होता है क्लोरोफिल, मेलानिन, रोडोप्सिन या हीमोग्लोबिन। तो इसका सही आंसर है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन मनुष्यों में श्वसन वर्णक है। तो दोस्तों हीमोग्लोबिन से इसमें एक और आंसर हो जाता है। एक नॉर्मली एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया करते हैं कि हीमोग्लोबिन मनुष्यों में यानी कि पुरुषों में और महिलाओं में कितना होता है। तो दोस्तों जो मेल्स होते हैं उनमें जो हीमोग्लोबिन होता है वो लगभग तेरह से सत्रह होता है, तेरह से सत्रह ग्राम। एंड फीमेल्स में जो होता है वो आपका बारह से पंद्रह, बारह से सोलह ग्राम आपका हीमोग्लोबिन होता है। तो ये कभी-कभी एग्जाम में ऐसा भी पूछ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक तत्व का परमाणु क्रमांक सत्रह है तो ये क्या है? तो दोस्तों परमाणु क्रमांक सत्रह, परमाणु क्रमांक आपका सत्रह जो है वो किसका होता है? क्लोरीन का होता है। और क्लोरीन के लिए आपको पता होना चाहिए क्लोरीन एक हैलोजन गैस है जो उस, इस वर्ग में आती है। तो इसका जो सही आंसर होगा फर्स्ट वन होगा हैलोजन गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विस्थापन के परिवर्तन की दर को कहते हैं वेग, गति, दूरी, त्वरण। तो विस्थापन के परिवर्तन की दर वेग कहलाती है, ये आपका सीधा सीधा डेफिनेशन है, विस्थापन परिवर्तन की दर वेग। फर्स्ट आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी 50 सेंटीमीटर है, इसकी शक्ति गणना निकालना है। तो दोस्तों इसमें फोकस दूरी दे रखी है, शक्ति गणना निकालना है। तो जो फॉर्मूला होता है P बराबर होता है वन अपॉन एफ, जहाँ फोकस दूरी मीटर में होती है। अगर आप उसको मीटर में रखेंगे तो वन अपॉन पचास सेंटीमीटर को मीटर में करेंगे तो ये हो जाएगा पॉइंट फाइव, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो थर्ड वन होगा टू डी। पी बराबर वन अपॉन एफ, एफ जो होती है फोकस दूरी होती है, यहाँ पचास सेंटीमीटर में दी गई है, आप इसको मीटर में चेंज करके यानी कि सौ से डिवाइड करके मीटर में चेंज कीजिए और उसको फॉर्मूले में रख के जब आप कैलकुलेट करेंगे तो इसका जो आंसर है वो आपका टू निकलेगा। तो इसका सही आंसर है third one two D. Next question है, स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा के योग को क्या कहते हैं? विद्युत ऊर्जा, यांत्रिक, रासायनिक, प्रकाश। तो दोनों जो दोनों प्रकार की ऊर्जा होती हैं, स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, इनका योग जो होता है वो हमारी यांत्रिक ऊर्जा कहलाता है। सेकंड आंसर सही होगा। नेक्स्ट है, पंद्रह किलोग्राम का द्रव्यमान और वस्तु फोर मीटर पर सेकंड के एक वेग से गति कर रही है, वस्तु की गतिज ऊर्जा आपको बतानी है।
गतिज ऊर्जा बतानी है। गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है? One by two M V square. ठीक है, एम आपको दिया गया है पंद्रह, वी दिया है चार। ठीक है, आप जब उस फॉर्मूले में रखेंगे तो आपका जो सही आंसर निकलेगा एम होगा पंद्रह, वी की वैल्यू आपको रखना है चार चौको सोलह और डिवाइडेड बाय टू एट, तो इसका जो सही आंसर निकलेगा एक सौ बीस। तो दोस्तों वस्तु की गतिज ऊर्जा क्या होगी? एक सौ बीस जूल। एग्जाम में ये भी पूछ लेते हैं ऊर्जा का आपका यूनिट क्या होता है, जूल में इसको रिप्रेजेंट करते हैं, इसलिए ये इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन इसमें इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। तो ये फॉर्मूला आप याद रखिए, गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला होता है आपका, आपका one by two M V square. Next question है, पाँच किलोग्राम और दस किलोग्राम द्रव्यमान की दो इस्पात की गेंदों की गतिज ऊर्जा समान है, यदि दोनों गेंद गतिमान है कौन सी सबसे ज़्यादा चल रही है? तो अभी आपको बताया गतिमान आपकी गेंदें हैं उसका गतिज ऊर्जा का जो फॉर्मूला होता है वो आपका हाफ एम we square होता है। ठीक है, यहाँ पे द्रव्यमान दिया गया है, आपको निकालना है वी से, एम का रिलेशन we से। तो अगर आप फॉर्मूले से देखेंगे तो एम जो होगा वो आपके डायरेक्टली व्युत्क्रमानुपाती होगा बी के, बी स्क्वायर के। ठीक है, तो इसी से आप देख लीजिए, अगर जो जिसका द्रव्यमान कम है वो उसका वेग ज़्यादा होगा, सबसे गति से तेज चल रहा होगा, इसलिए इसमें जो उसका सही आंसर होगा वो पाँच किलोग्राम दस किलो में से कौन सी सबसे तेज़ चल रही है, तो उसका आंसर होगा फोर्थ वन, पाँच किलो वाला जो गेंद है वो सबसे तेज़ चल रही होगा। तो दोस्तों ये थे आज के बीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और life science से लिए गए हैं, जो आपके एनटीपीसी में ये अधिकतर क्वेश्चन पूछे गए हुए हैं। तो दोस्तों इस पूरे साइट को लगाइए और देखिए आपके इसमें कितने नंबर बन रहे हैं, और आप कमेंट बॉक्स में अपने नंबर जरूर शेयर कीजिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।